हाय गाइस, सबको स्वागत है TheNutriGurl channel पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं करने वाली हूँ हमारा फुल डिटेल रिव्यू iQOO के NEO 7 का, जिसके कि अगर मैं सबसे पहले प्राइस की बात करूं तो ये है हमारा तीस हजार रुपए के प्राइस का डिवाइस। इसका आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वाला वेरिएंट। इस डिवाइस को मैंने अच्छे से यूज कर लिया, उसकी सारी TESTING कर ली है और आपको मैं आज बताऊंगी इस फोन के बारे में सब कुछ डिटेल में। मतलब इस डिवाइस के अंदर आपको नेटवर्क स्ट्रेंथ कैसी मिलती है, बेसमेंट में सिग्नल्स आते हैं या नहीं, आपको इस डिवाइस में हीटिंग मिलती है या थ्रॉटलिंग मिलती है, कैमरा क्वालिटी कैसी है, नाइट की डे की, वीडियो में आपको स्टेबलाइजेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, बैटरी बैकअप कैसा है, गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। तो फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम इस डिवाइस की बिल्ड क्वालिटी के बारे में। ये जो हमारा डिवाइस है ना, इसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे एक्चुअल में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। यहाँ पे आपको मिलती है बैक में प्लास्टिक और उसके साथ प्लास्टिक की ही फ्रेमिंग। कई जगह पे आपने सुना होगा कि डिवाइस हमारा देखने में या फिर होल्ड करने में प्रीमियम फील दे रहा है, प्लास्टिक इतनी भी बुरी क्वालिटी का नहीं है। लेकिन एक्चुअल में क्या है कि आप इसको जैसे हाथ में होल्ड करेंगे आपको एक्चुअल में अच्छी प्रीमियम फील नहीं मिलेगी। या प्लास्टिक प्लास्टिक होता है, वो ग्लास वाली प्रीमियम फील तो दे ही नहीं सकता ना। तो यहाँ पे डिवाइस आपको नॉर्मल सा लगेगा, मतलब जैसे पंद्रह बीस हजार के बजट में iQOO के जो डिवाइसेस आते हैं वैसे नॉर्मल सा प्लास्टिक का डिवाइस लग रहा है ये, कोई ज्यादा अलग सा नहीं लग रहा, प्रीमियम नहीं लग रहा, सॉलिड नहीं लग रहा। इन हैंड फील डिवाइस की हमारी अच्छी निकल के नहीं आती, मतलब तीस हजार के बजट वाली तो है ही नहीं। इसके अलावा एक अच्छी चीज आती है डिजाइन के अंदर कि आपको यहाँ पे आईआर ब्लास्टर मिल जाता है और उसके साथ आपको डिवाइस के अंदर जैसे कि 3.5 हेडफोन जैक नहीं मिलता, बॉक्स के अंदर आपको कनेक्टर मिल जाता है। ये अच्छी चीज मुझे लगी। और बैक में आपको यहाँ पे कवर लगाने के लिए भी मिल जाता है बॉक्स के अंदर ही, साथ ही डिवाइस के ऊपर आपको स्क्रीन गार्ड भी लगा हुआ मिलता है। लेकिन इसके साथ आगे अगर हम बात करें डिवाइस के यहाँ पे परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे मिल जाता है आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 8200। और इस डिवाइस के अंदर जैसे कि मैंने इसको टेस्ट किया अच्छे से, यहाँ पे मेरी TESTING के अंदर डिवाइस में मुझे मेजर हीटिंग इशू देखने को मिला है। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बेंचमार्क्स में रन कर रही थी यहाँ पे 53 डिग्रीज तक डिवाइस हमारा पहुंच गया था। और अगर मैं बेंचमार्क्स की बात करूं जो स्कोर आए हैं, तो जैसे कि एंटुटू बेंचमार्क टेस्ट में तीन बार बैक टू बैक रन करती हूँ, तो यहाँ पे मैंने वो भी रन किया था, उसमें मैंने देखा कि आपको स्कोर ड्रॉप देखने को नहीं मिल रहा, वहां पे कंसिस्टेंट स्कोर को ये आराम से मेंटेन कर पा रहा था, लेकिन हीटिंग बहुत ही ज्यादा मेजर है। उसके साथ सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट के अंदर मैंने देखा कि यहाँ पे हमारा 76% स्कोर आया है। मतलब यहाँ पे देखा जाए तो आपको एवरेज सा ही स्कोर देखने को मिलता है डिवाइस के अंदर। और स्टोरेज की अगर मैं बात करूँ तो आपको जैसे कि यूएफएस 3.1 की स्टोरेज मिल जाती है। यहाँ पे जो टेस्ट रन मैंने किया उसके रिजल्ट हमारे काफी अच्छे आ रहे हैं।
मतलब ऑन पेपर की अगर मैं बात करूं तो डिवाइस के अंदर एवरेज आपको सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट का स्कोर मिलता है और मेजर वाली हीटिंग देखने को मिल जाती है डिवाइस के अंदर। अब बात करते हैं रियल लाइफ में, जैसे डिवाइस को आप यूज करते हैं। सबसे पहले तो यूआई की अगर मैं बात करूं तो आपको फनटच ओएस 13 मिल जाता है, जो कि बेस्ड है हमारे एंड्रॉइड 13 पे। और यहाँ पे डिवाइस के अंदर आपको बहुत सारे एनिमेशंस देखने को मिल जाते हैं, आप उसको यूज कर सकते हैं। लेकिन उसके अलावा आपको ब्लोटवेयर भी यहाँ पे काफी देखने को मिल रहा है डिवाइस के अंदर। उसके साथ अगर मैं बात करूं डिवाइस के गेमिंग के बारे में, तो जैसे कि गेमिंग ओरिएंटेड फोन ही बनाता है आईकू, मतलब गेम सेंट्रिक फोन होते हैं मोस्टली, तो यहाँ पे गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी आती है ये सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है। तो जैसे कि मैंने इस डिवाइस में बहुत सारी गेम्स खेली, मतलब यहाँ पे मैंने कॉल ऑफ ड्यूटी खेली है, एसफॉल्ट 9 खेली है, मैंने यहाँ पे जो पबजी न्यू स्टेट आती है वो भी खेली है। तो ये जो सारी गेम्स मैंने डिवाइस के अंदर खेली, लाइट सेटिंग्स पे अगर आप गेमिंग करते हैं, कम ग्राफिक्स पे, लो ग्राफिक्स पे, तो आपको परफॉर्मेंस ओके मिल जाती है। लेकिन अगर आप हाई ग्राफिक्स पे इन गेम्स को खेलते हैं तो उसके अंदर मैंने देखा कि आपको हीटिंग भी देखने को मिलेगी और उसके साथ फ्रेम ड्रॉप भी देखने को मिल रहा है। और उसके साथ अगर मैं हैप्टिक्स की बात करूं तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर आपको हैप्टिक फीडबैक वैसे तो आपको नॉर्मल वाला लगेगा, एवरेज सा लगेगा, लेकिन जैसे आप गेमिंग करते हैं, अल्ट्रा गेम मोड अगर आप ऑन करेंगे जो डिवाइस के अंदर आपको मिल जाता है, तो उसमें 4D vibrations को आप ऑन कर सकते हैं। उसके बाद आपको ना गेमिंग करने में अच्छी वाइब्रेशंस मिल जाएंगी, हैप्टिक फीडबैक अच्छा वाला मिल जाएगा। तो वहां तो ठीक था, लेकिन नॉर्मली डिवाइस के अंदर एवरेज साइन लगा मुझे। अब इसके साथ अगर आगे बात करें डिवाइस के हम बैटरी बैकअप के बारे में, बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर आपको 5000 एमएएच की बैटरी मिल जाती है। और जब भी मैंने मतलब जितना भी डिवाइस को यूज किया है, हमेशा इस डिवाइस ने मुझे एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से दे दिया है। यहाँ पे एग्जैक्टली अगर मैं आपको बताऊं तो डिवाइस के अंदर आप अगर एक घंटे की गेमिंग करते हैं तो आपकी यहाँ पे 16% बैटरी लग जाती है। अगर आप इस डिवाइस के अंदर मूवीज देखते हैं तो यहाँ पे आपकी 8% बैटरी लगती है। अगर आप इस डिवाइस के अंदर यूट्यूब पे वीडियो स्ट्रीम करते हैं तो आपकी यहाँ पे 7% बैटरी लगती है। और अगर आप कॉलिंग के लिए डिवाइस को यूज करते हैं तो आपकी यहाँ पे 4% बैटरी लगती है। इसके साथ डिवाइस के अगर मैं चार्जिंग की बात करूं तो यहाँ पे 5000 एमएएच की बैटरी के साथ आपको बॉक्स के अंदर ही चार्जर मिल जाता है, अच्छी चीज है। और चार्जर आपको मिलता है 120 वॉट का। अब 120 का चार्जर होने के बावजूद भी देखा जाए तो यहाँ पे टाइम जो है हमें उतना नहीं लग रहा जितना लगना चाहिए, थोड़ा उससे ज्यादा ही लग रहा है। यहाँ पे 35 मिनट्स लगेंगे 0 टू 100% डिवाइस को फुल चार्ज करने में। 35 मिनट्स एक्चुअल में 120 वॉट के चार्जर के हिसाब से ज्यादा टाइम है। हालांकि यहाँ पे डिवाइस को जैसे कि मैंने चार्जिंग पे लगा के मैं टेम्परेचर चेक जरूर करती हूँ, तो यहाँ पे जब मैंने चेक किया तो देखा कि उसमें भी डिवाइस हमारा वार्म हो रहा था। 42 डिग्रीज तक यहाँ पे टेम्परेचर हमारा जा रहा है डिवाइस का चार्जिंग के टाइम पे भी। तो अब आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में। डिस्प्ले मुझे यहाँ पे डिवाइस का काफी ठीक लगा। आपको यहाँ पे 6.78 इंच का मिल जाता है AMOLED पैनल में डिस्प्ले, जिसमें आपको फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन मिलती है और 120 हर्ट्ज का मिल जाता है रिफ्रेश रेट। सबसे पहले डिस्प्ले के अंदर आपको पंच होल डिजाइन मिलता है, बीजल्स आप देख सकते हैं कम है, चिन हल्की सी थिक है, लेकिन ओवरऑल जो है डिस्प्ले हमारा बढ़िया लग रहा है। यहाँ पे डिवाइस के अंदर जो ब्राइटनेस टेस्ट मैंने रन किया उसके अंदर आप देख सकते हैं कि हमारी प्लस रीडिंग आई है। तो डिवाइस के अंदर ब्राइटनेस आपको अच्छी मिल जाती है। अगर आप सनलाइट में भी खड़े होकर डिवाइस को यूज करना चाहें उसमें दिक्कत नहीं आएगी। आप देख सकते हैं कि व्यूइंग एंगल्स अच्छे मिल जाते हैं आपको, कलर्स अच्छे मिल जाते हैं, तो कंटेंट को भी आप यहाँ पे अच्छे से इंजॉय कर सकते हैं। और वैसे अब यूट्यूब पे यहाँ पे फोर के और एच डी आर कंटेंट को भी स्ट्रीम कर सकते हैं। और साथ ही जैसे कि डिवाइस के अंदर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो डिवाइस आपको यहाँ पे स्मूथ लगेगा और मतलब कार रेसिंग वाली गेम्स को भी अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। इसके साथ डिवाइस की अगर मैं ऑडियो की बात करूं तो यहाँ पे आपको मिलते हैं डिवाइस के अंदर डुअल स्टीरियो स्पीकर्स। सबसे पहले आप यहाँ पे एक सैंपल सुनो। तो आपने देखा कि एक्चुअल में हमें जो साउंड मिल रही है ना वो बहुत ज्यादा लाउड नहीं है, ओके ओके वाली आप इसको कह सकते हैं। क्योंकि एक्चुअल जो मैंने टेस्ट रन भी किया ना उसमें भी मैंने देखा कि आप देख सकते हैं कि दोनों की टॉप एंड बॉटम की जो रीडिंग आ रही है हमारी 107 तक आ रही है। मतलब एक्चुअल में देखा जाए तो बहुत ज्यादा लाउड नहीं है, एवरेज सा हम इसको कह सकते हैं। आज के टाइम में जो हमें डिवाइसेस मिलते हैं ना उनके अंदर तो रीडिंग हमारी 113 तक भी जा रही है। तो इस हिसाब से यहाँ पे आपको एवरेज रीडिंग देखने को मिलती है दोनों टॉप एंड बॉटम की। तो आपको ऑडियो एक्सपीरियंस जो है वो उतना सॉलिड वाला नहीं बट एवरेज सा ही मिलता है। इसके साथ डिवाइस की अगर मैं ब्लूटूथ कनेक्टिविटी की बात करूं, जैसे कि मैंने ब्लूटूथ ईयरफोन्स को कनेक्ट किया और मैं पहले दूसरे रूम तक ही गई हूं ना, तो वहां पे आवाज हमारी क्रैक करने लग जाती है, तो वो भी आपको एवरेज मिलती है। बहुत स्ट्रॉन्ग आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं ऑडियो आउटपुट के बारे में ब्लूटूथ ईयरफोन्स में, तो वो आपको यहाँ पे अबव एवरेज देखने को मिल जाता है। तो यहाँ आप म्यूजिक को तो अच्छे से एंजॉय कर लेंगे, बस ज्यादा दूर मत जाना अपने फोन से। अब आगे अगर हम नेटवर्क्स की बात करें तो ये हमारा एक 5G फोन है जिसमें आपको 8 बैंड्स में मिलता है सपोर्ट। हालांकि स्टूडियो में मुझे डिवाइस के अंदर यहाँ पे कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट देखने को नहीं मिला है। और उसके अलावा बेसमेंट में अगर मैं बात करूं, जैसे कि मैं हर फोन को बेसमेंट में लाके जरूर टेस्ट करती हूँ, तो जियो सिम डाली मैंने डिवाइस में और यहाँ पे मैं एनसीआर रीजन में रहती हूँ, तो बेसमेंट में हमें नेटवर्क स्ट्रेंथ डिवाइस की काफी सॉलिड वाली देखने को मिल जाती है। मतलब ऑलमोस्ट फुल टावर ही हमारे यहाँ पे आ रहे हैं। तो अगर आप फोन पे भी बात करते हैं तो आपको यहाँ पे आवाज क्रैक नहीं करेगी। बेसमेंट में जिन लोगों का ऑफिस है उनको तो यहाँ पे दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट मुझे डिवाइस का यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। इसके अलावा अगर हम बात करें कॉलिंग के बारे में, तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर जो आपको ईयरपीस मिलता है वो भी हमारा अबव एवरेज यहाँ पे परफॉर्म कर रहा है, काफी लाउड है। 95 आप देख सकते हैं हमारी यहाँ पे रीडिंग आई है। मतलब अगर आप फोन पे बात कर रहे हो और पीछे काफी ज्यादा शोर हो, मार्केट हो, कहीं भी पार्टी चल रही हो, तो भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, आप आराम से फोन पे बात यहाँ पे कर सकते हैं। अब साथ ही अगर हम बात करें डिवाइस की सिक्योरिटी के बारे में, तो आपको डिवाइस के अंदर यहाँ पे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, जो कि हमारा थोड़ा नीचे की साइड प्लेस्ड है, तो दो हाथों का इस्तेमाल आपको करना पड़ेगा इसको यूज करने के लिए। और ये हमारा काफी सिक्योर्ड सा ही मुझे लगा, फटाफट से अनलॉक कर पा रहा है, इसमें कोई दिक्कत मुझे देखने को नहीं मिली है। और फेस अनलॉक की अगर मैं बात करूँ तो वो हमारा ये सिक्योर्ड नहीं है, मतलब इसकी तरफ मुझे देखने की जरूरत नहीं है, साइड फेस से भी अनलॉक कर देता है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये आप देख सकते हैं।
एक्चुअल में देखा जाए तो काफी साइड फेस करने में भी ये हमारा खोल रहा है, अनलॉक कर रहा है। तो एक्चुअल में फेस अनलॉक देखा जाए तो सिक्योर नहीं है मेरे हिसाब से, आप ना लगाएं तो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा। अब इसके साथ आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं डिवाइस के हम कैमरास के बारे में। सबसे पहले बैक कैमरा जो है ना वो सेटअप वाइज मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। आपको 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है, ठीक है, उसके साथ आपको दो दो मेगापिक्सल के कैमरा मिलते हैं, मतलब 2 मेगापिक्सल का डेप्थ है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो है। यूजलेस कैमरास है बिल्कुल, उनकी मैं क्या ही बात करूं। एक्चुअल में क्या है कि यहाँ पे हमें अल्ट्रा वाइड मिलना चाहिए था, जो कि, कि आज की डेट में सबके लिए एक बेसिक रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे क्या है, आप मान लो कि आपको सिंगल कैमरा ही मिलता है 64 मेगापिक्सल का, दो दो वाले यूजलेस है। चलेगा कि एक्चुअल में कैमरा पे वर्क होना चाहिए था, कैमरा पे इतने अच्छे से वर्क हुआ नहीं है। मतलब सेल्फी कैमरा भी है हमारा 16 मेगापिक्सल का, वो हमारा काफी खराब है। पहले बैक की बात कर रहे हैं, सबसे पहले नाइट कैमरा से मैं आपको बताती हूँ, उसमें सब पता चल जाता है। तो नाइट में आप देख सकते हैं डार्क एनवायरनमेंट में तो ये डिवाइस हमारा पिक को कैप्चर कर ही नहीं पा रहा। उसके बाद लो लाइट के अंदर आप देख सकते हैं जो पिक कैप्चर करी है उसके अंदर नॉइस हमारी काफी ज्यादा है। स्ट्रीट लाइट के अंदर देख सकते हैं कि थोड़ी सी डिटेलिंग कैप्चर कर रहा है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि ये जो डिवाइस है हमारा, ये पंद्रह सोलह हजार रुपए के बजट में जो डिवाइसेस आते हैं ना, वैसी नाइट क्वालिटी आपको यहाँ पे दे रहा है। अब हम बात करते हैं इंडोर लाइटनिंग कंडीशन में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैंने मॉल में पिक्स क्लिक करी है जहाँ पे बहुत ज्यादा लाइट होती है, काफी ज्यादा लाइट, लेकिन उस हिसाब से डिटेलिंग आपको इतनी अच्छी यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है, वो कैप्चर नहीं कर पाया। उसके अलावा वैसे बुके मोड में एज डिटेक्शन ठीक आ रहा है हमारा, कलर्स पंची आ रहे हैं, साथ ही एक्सपोजर जो है उसमें मतलब बैक में जो एक्सपोजर आता है हमारा उसको भी ये अच्छे से मैनेज कर पा रहा है, लेकिन डिटेलिंग की कमी देखने को मिलेगी। फूड सैंपल्स भी आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब डे टाइम पिक्स को आप देख सकते हैं कि यहाँ डिटेलिंग आपको ठीक देखने को मिल जाती है, मतलब एवरेज से आप कह सकते हैं, ज्यादा तगड़ी नहीं है, एवरेज सी। और लाइट एक्सपोजर जो बैक में आ रहा है उसको भी मेंटेन कर पा रहा है। और उसके अलावा कलर्स जो है हमारे वो पंची लगेंगे आपको, जैसे हमारे कलर साइंस वीवो की होती है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। और उस हिसाब से देखा जाए तो मतलब डिटेलिंग मुझे उतनी अच्छी नहीं लगी, कैमरा मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। लेकिन सेल्फी कैमरा जो है ना वो मुझे बहुत ही खराब लगा। मतलब पिक्स से बात करते हैं उसी से आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है जिसमें डार्क एनवायरनमेंट में आप देख सकते हैं कि पिक कैप्चर नहीं कर पाता। लो लाइट के अंदर परफॉर्मेंस जो आई है वो बहुत ही नॉइजी वाली पिक्स आपको मिल रही है और स्ट्रीट लाइट के अंदर थोड़ा सा कैप्चर कर लेता है। इसके अलावा इंडोर या फिर डे टाइम पिक्स की मैं बात करूं तो उसमें सबसे पहले पॉइंट में आप देख सकते हैं कि इसके ना एचडीआर पे भरोसा ही नहीं किया जा सकता। मैंने एक ही जगह पे 5-6 पिक्स क्लिक करी है और हर पिक के अंदर आप यहाँ पे सैंपल देखो, हर पिक के अंदर यहाँ पे कमाल देखने को मिलेगा। मतलब कभी पिक के अंदर ये टोटल डार्क कर देगा, कभी ये लाइट्स डाल देगा, काफी ज्यादा ब्राइट कर देगा, कभी ठीक पिक भी ले लेगा, कभी वॉश आउट कर देगा काफी ज्यादा। मतलब एक ही जगह पे ये डिफरेंट डिफरेंट पिक्स मैंने क्लिक करी है और इतना ज्यादा वेरिएशन आपको देखने को मिल जाता है। इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस मिल रही है आपको इसके सेल्फी कैमरा में। मतलब वीवो साइंस जो थी ना वो यहाँ पे है ही नहीं, यूज ही नहीं करी गई है। आप कह सकते हैं डिफरेंट सैंपल्स और भी मैं आपको दिखा रही हूँ। आप कह सकते हैं कि मतलब एक्चुअल में 15,000 रुपए के बजट में जो आपको सेल्फी कैमरा मिलता है ना वो आपको परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर मैं वीडियोग्राफी की बात करूँ ना, तो वहां पे क्या है कि ना यहाँ पे वही जो कंपनियां गिमिक कर रही हैं वो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है। बैक में आप 4K से वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, फुल फ्रंट में आप सिर्फ फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। सबसे पहले बैक में अगर मैं बात करूं, अगर आप स्टेबलाइजेशन को ऑन करेंगे तो ये काफी ज्यादा क्रॉपिंग कर देंगे, और अगर आप स्टेबलाइजेशन को ऑफ करके वीडियो बनाते हैं तो उसके अंदर क्या है कि बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल सा, बहुत ही ज्यादा शेकी सा वीडियो आपका यहाँ पे आएगा, जर्की सा, तो एक्चुअल में वो आप यूज नहीं कर पाओगे। कुछ लोग क्या है कि ना उनको लगता है कि क्या हो गया अगर थोड़ा सा फ्रेम क्रॉप कर रहे हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप ये चीज समझ नहीं रहे हो, जैसे फ्रेम को क्रॉप करते हैं 4K में तो आपकी एक्चुअल में क्वालिटी कम हो जाती है। एक्चुअल में क्या है, ये गिमिक जो कंपनियां कर रही है ना वो यही है कि OIS लिखा हुआ है आपको मिल रहा है, लेकिन वो फोटोग्राफी में मिल रहा है, वीडियोग्राफी में आपको ये EIS वाला इफेक्ट मिलता है, जिसमें जैसे आप स्टेबलाइजेशन ऑन करोगे तो आपको क्रॉपिंग मिल जाएगी। तो ये चीज एक्चुअल में ठीक नहीं है, मेरे हिसाब से कंपनीज को हटानी चाहिए और एक्चुअल में सही वाली OIS वाली हमें स्टेबलाइजेशन मिलनी चाहिए, जिसमें आपको क्वालिटी भी मिले, जिसके अंदर आपको अच्छे से स्टेबलाइजेशन भी मिले। तीस हजार का बजट है यार, कम भी नहीं है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे सेल्फी वीडियोस के बारे में, तो उसके अंदर आप देख सकते हैं वो भी हमारा शेकी आया है। 4K में आप रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते, फुल एचडी में ही कर सकते हैं। सिर्फ एक्सपोजर को मेंटेन करने में दिक्कत लेता है, थोड़ा वाइट आउट कर देता है बैक बैकग्राउंड को, और एक्चुअल में स्किन टोन को भी मेंटेन करने में थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहा है। सो उस हिसाब से देखा जाए तो कैमरा वाइज तो मुझे ये डिवाइस एक्चुअल में अच्छा नहीं लगा, और ओवरऑल भी अगर मैं बात करूँ डिवाइस के बारे में तो ये मुझे वर्थ नहीं लगा। मतलब बिल्ड क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ, हीटिंग बहुत ज्यादा है डिवाइस के अंदर, कैमरा हमें अच्छे नहीं मिलते, सेल्फी कैमरा तो काफी खराब मिल रहा है, तो इस हिसाब से डिवाइस जो है मुझे इतना वर्थ नहीं लगा। मतलब अगर आपको iQOO के ही फैन हो अगर आप, तो आप iQOO 9 SE के लिए जा सकते हैं, जो कि आपको आज के टाइम में देखा जाए तो तीस हजार के बजट में मिल जाता है। वो काफी स्टेबल डिवाइस है, उसके अंदर मतलब बिल्ड की बात करूं, कैमरा की बात करूं, या फिर मैं अगर उसकी बात करूं, परफॉर्मेंस की बात करूं, तो वो इससे काफी स्टेबल डिवाइस है। तो मेरे हिसाब से ये डिवाइस इतना मुझे वर्थ नहीं लगा। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। सो ये था हमारा आज का वीडियो, मिलते हैं आपसे कल।